नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरेगा, हम ऐसा क्या करें, किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और आप तो जानते हैं कि न्यूमरोलॉजी के हिसाब से हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। और अगर आप नहीं जानते कि कौन सी है आपकी रीडिंग तो एक एग्जाम्पल देके बताना चाहूँगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 15 यानी कि 15, तो 1 और 5 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 6। नंबर 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 8 january 2024। आज की जो तारीख है नंबर 8, जिसके स्वामी हैं शनि। तो आज क्या इम्पैक्ट होगा मूलांक 1 से लेकर 9 तक के जातकों पर, आइए हम जानते हैं। लेकिन लास्ट एपिसोड में मैंने आपसे बात की थी क्रिस्टल्स के बारे में, वो सारे क्रिस्टल जो यहाँ पर मेरे पास भी रखे हुए हैं, और मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार से क्रिस्टल किसी भी प्रकार की एनर्जी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेते हैं और बाद में उसी एनर्जीज को बाहर निकालते हैं। अब किस प्रकार से इसका सदुपयोग कर हम कर सकते हैं अपनी डेली लाइफ में, वो मैं आपको आज बताऊंगी। लेकिन साथ ही साथ पहले ये बताना चाहूंगी, जो क्रिस्टल यहाँ रखा हुआ है इसे कहा जाता है क्वार्ट्ज यानी कि हिमालयन समाधि क्रिस्टल। आपने सुना होगा कि पहले के लोग कहा करते थे कि हम तपस्या करने के लिए हिमालय पे जा रहे हैं, तो क्यों हिमालय को ही चुना जाता था? उसके पीछे का रीज़न था वहाँ के अंदर क्रिएट होने वाला, उत्पन्न होने वाला, बनने वाला ये क्रिस्टल, जिसे कि हिमालय क्रिस्टल कहा जाता है, इसे हिंदी में स्फटिक भी कहा जाता है। और इसके बहुत तरीके से लोग इसको धारण करते हैं, कोई पेंडेंट के रूप में, कोई माला के रूप में, कोई ऐसे रॉ पहनता है, कोई ब्रेसलेट के रूप में धारण करता है। तो जब हम स्फटिक की बात करते हैं तो बहुत से देवी देवता ऐसे हैं जहाँ पर कि उनकी उपासना के लिए स्फटिक की माला का विशेष उपयोग किया जाता है। जैसे कि माँ लक्ष्मी के लिए भी इन्हीं का जाप जो है, भगवान विष्णु के लिए भी उपयोग में लाया जाता है, वो स्फटिक की माला ही होती है। खैर ये सब तो इनके प्रयोग बाद में हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले हम ये जानते हैं कि किस प्रकार से एनर्जी को इसके अंदर डाल के और आप उसको फ़ायदे में अपने उपयोग में ले सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आप कोई भी क्रिस्टल आप अपने घर में लेकर आते हैं तो पहले आपको उसका शुद्धिकरण करना होता है। शुद्धिकरण कैसे किया जाएगा ये मैं आपको बताऊंगी हमारे कल के एपिसोड में। तो आपको क्या करना होता है कि आप उसको रखेंगे और पॉजिटिव जो एफर्मेशंस हैं, अगर आपको रेकी आती है या आप किसी प्रकार से हीलिंग मोडालिटी को जानते हैं तो आप उसके सिंबल्स का उपयोग भी कर सकते हैं अपनी पॉजिटिव एफर्मेशन देने के लिए, फिर चाहे वो धन के लिए हो, रिलेशनशिप के लिए हो या लाइफ में आगे अचीव करने के लिए या स्वास्थ्य संबंधी। तो कुल मिला के क्रिस्टल को हम चार्ज करते हैं डिवाइन एनर्जी से, उस पावरफुल एफर्मेशन या किसी भी मंत्र से कि जिससे आपको उसे जागृत करना होता है, चार्ज करना होता है, और बस उसके बाद उसे आपको रखना होता है अपने पास, सो that कि आपकी जो भी नेगेटिविटी होती है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और उसको लॉक करके जो आपने मंत्र दिए हैं या एफर्मेशन दिए हैं, पॉजिटिव जो एनर्जी दी है, उसी को कई रूपों में बढ़ाता है।
लेकिन क्रिस्टल को अपने पास जो भी रखते हैं उन्हें समय समय पर इसे शुद्ध भी करना होता है। तो किस प्रकार से क्लींजिंग की जाती है ये मैं आपको कल बताऊंगी। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑर्डिनरीनेस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर आठ। और आपको कहा जा रहा है कि छोटी-छोटी बातों में आपको खुशियों की तलाश करनी चाहिए। अत्यधिक महत्वाकांक्षा आज आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है। आज के दिन आपको ग्रेटिट्यूड देना चाहिए परमात्मा का, हर उस व्यक्ति का जिसकी वजह से आज आप यहाँ पर हैं। हो सकता है जिन्होंने पहली बार आपकी जॉब लगाई हो, उस व्यक्ति को ध्यान कीजिए, वो आपके आसपास ना हो, it's okay, but कहीं ना कहीं अपने मन से उन्हें धन्यवाद दीजिए। ऐसा कोई आपके पार्टनर जो आपकी ज़िंदगी में आए हों, आपके बच्चे, आपके माता-पिता, आपका घर, हर उस चीज़ के लिए जो आपके पास आपको लगता है कि एक ब्लेसिंग की तरह है, क्योंकि बहुत सारे लोग इस दुनिया में हैं जिनके पास वो भी नहीं है, जो लोग तरसते हैं। तो आपको आज क्या कहा जा रहा है कि छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढें। आज बहुत बड़ी चीज़ों के लिए अपने आप को एंजाइटी में ना रखें। अगर आप बहुत अधिक आज महत्वाकांक्षी बनेंगे तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को डिप्रेस कर लेंगे। इस बात का विशेष ख्याल रखें। बी इन ग्रैटिट्यूड। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक दो के लिए कहा जा रहा है, ओ my God, same card repeat हुआ है, कार्ड है ऑर्डिनरीनेस। मूलांक दो के जातकों से भी कहा जा रहा है कि आज का दिन जो है वो कोई बहुत बड़ा काम करने का नहीं है, बल्कि आज का जो दिन है वो धैर्य रखने का है, सही समय के इंतज़ार का है। और साथ ही साथ जब आप सही समय का इंतज़ार कर रहे हो तो ऐसे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पता है क्या, आपके थॉट प्रोसेस पॉजिटिव रहें। जब भी हम किसी चीज़ का इंतज़ार करते हैं तो वो जो इंतज़ार का जो टाइम है ना, वो सबसे ज़्यादा मुश्किल गुजरता है। और वो जो टाइमिंग है उस समय पर अपने विचारों को संतुलन की अवस्था में रखना, अपने आप को संतुलित रखना, ये बहुत बड़ा टास्क होता है। लेकिन यकीन मानिए, जो जीता वही सिकंदर। तो आज आपको कहा जा रहा है कि अपने विचारों को आपको नियंत्रण में रखना है, थॉट प्रोसेस आपको पॉजिटिव रखने हैं। आज कोई नए कार्य में हाथ ना डालें, बल्कि बहुत शांतिपूर्वक सही समय का आप इंतजार करें, क्योंकि आज का जो दिन है वो बहुत बड़ी चीज़ों को अचीव करने का नहीं है, कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ों से आपको खुशियों को पाने का है। तो आज का दिन बी इन ग्रैटिट्यूड, आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, इनोसेंस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर चार और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन ना बहुत ज़्यादा ना चालाकी ना दिखाइएगा किसी भी काम में। और कहते हैं ना कि जो सीधा साधा इंसान होता है कभी-कभी वो चीज़ नहीं भी माँगता तो भी उसे मिल जाती है, लेकिन जो बहुत चालाकी दिखाता है तो अपनी चालाकी की वजह से ही वो नुकसान में होता है। तो अगर आज आपके मन में ऐसी कोई बात आ रही है अपना काम निकालने के लिए तो आज आप सतर्क हो जाएं, या फिर अगर कोई गलत व्यक्ति आपको इन्फ्लुएंस कर रहा हो ऐसा कोई कार्य करने के लिए जो कहीं ना कहीं आपके सिद्धांतों के खिलाफ है, तो प्लीज़ रुक जाइएगा, बिल्कुल मत कीजिएगा। क्योंकि जितना ज़्यादा आज आप प्रेम और करुणा के और सीधेपन में रहेंगे ना, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे, बहुत ज़्यादा लॉजिकल नहीं होंगे, जितना बच्चे बने रहेंगे ना उतना ही आज आपको सक्सेस मिलेगी। और अगर आपने लॉजिकल माइंड दिखाया, बहुत ज़्यादा चालाकी आपने दिखाई, तो कहो बनते बनते कार्यों को आप बिगाड़ लें, क्योंकि हो सकता है आपको ना समझ आ रहा हो लेकिन सामने वाला व्यक्ति आपकी इस चालाकी को समझ जाए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, कार्ड आ रहा है रिसेप्टिविटी का। आज का जो दिन है वो बहुत कुछ प्राप्त करने का है। आज ब्रह्मांड से एक सकारात्मक डिवाइन ऊर्जा भी आपको प्राप्त हो रही है जो कहीं ना कहीं आपके कार्यों को पूर्ण कराने में आपकी सहायता करने वाली है। ये कहीं ना कहीं आपकी गुरु की कृपा भी हो सकती है, आपके इष्ट की कृपा भी हो सकती है। और साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आप जो रिसीव करेंगे बहुत सारी चीज़ों में, उसमें ब्लेसिंग्स हैं, उसमें एनर्जीज हैं, और साथ ही साथ धन भी आज आप प्राप्त कर सकते हैं, धन लाभ होने के भी आपको आसार हैं। और कुछ ऐसा कार्य भी आप आरंभ कर सकते हैं जहाँ से कि आपको धन आना, उसका रिजल्ट आना शुरू हो गया हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पाँच के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक पाँच के लिए हमसे कहा जा रहा है पॉसिबिलिटीज का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर दो। और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ होने की संभावनाएं बनेंगी। आज आपको एक से अधिक अपॉर्चुनिटी प्राप्त होगी आपके करियर के लिए। तो चुनाव आपको करना है, वो भी बड़े सोच समझकर। आज कहीं ना कहीं जो भी कोई आप कार्य करेंगे उसके अंदर आपको अपना ब्रॉड माइंड भी रखना ज़रूरी है, संकीर्ण विचारधारा में ना रहें। और साथ ही साथ मैंने देखा है बहुत सारे लोग ना अच्छी अपॉर्चुनिटी को प्राप्त करने के चक्कर में क्या होता है कि जो हाथ में आ रहा होता है उसको भी छोड़ देते हैं। ऐसा बिल्कुल ना करें। आज के दिन जो भी कोई पॉजिटिव अपॉर्चुनिटी आपको प्राप्त हो, फिर वह चाहे छोटी ही क्यों ना हो, आज आप उसको ज़रूर ग्रैब करें, क्योंकि यही आपको कल को बड़े आपके लिए लाइफ के लिए बड़ा कुछ अचीव करने का मार्ग खोलेगी। हो सकता है कि आज आपके किसी ऐसे व्यक्ति से भी मुलाकात हो जो शुरुआत में बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा हो, लेकिन आपकी लाइफ के लिए, आपके करियर के लिए आगे चल के वो बेनिफिशियल साबित हो। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक 6 के लिए हमसे कहा जा रहा है, सेलिब्रेशन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर 3 और आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो मांगलिक उत्सव में पार्टिसिपेट करने का है। आज का दिन अपने परिवार के साथ, अपने सगे संबंधियों के साथ, अपने मित्रों के साथ आप एक बहुत अच्छा समय व्यतीत करने वाले हैं। किसी प्रकार के जो कल्चरल इवेंट में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कुल मिला के आज का जो दिन है वो बहुत ज़्यादा, अ, कार्य का बोझ रखने का नहीं है, बल्कि लाइफ को एंजॉय करने का है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक 7 के लिए हमसे कहा जा रहा है, फाइटिंग का कार्ड है, अपने विचारधाराओं में उलझे रहेंगे, द्वंद्व चलता रहेगा अंदर ही अंदर अपने साथ और बहुत ज़्यादा जो है आज आप डिस्टर्बेंस फील कर सकते हैं। क्लियर आपको कहा जा रहा है कि खुद तो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट रहेंगे, तो ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि दूसरे किसी के बीच में अगर कहीं कोई वाद विवाद की स्थिति बन रही हो तो वहाँ बिल्कुल भी आप इन्वॉल्व ना हो। अगर आपसे कोई राय भी माँगता है तो बड़े ही प्रेम पूर्वक आप वहाँ से हट जाएं। आज का जो दिन है वो आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी महसूस करने वाले हैं, थोड़ा हेल्थ भी जो है आपकी सही नहीं रहेगी। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि अपने आप को शांत आज आप रखें, किसी भी प्रकार से ऐसा कोई भी कार्य ना करें जहां पर रिस्क टेकिंग हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 8 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। 8 जनवरी 2024 के लिए आज की तारीख जो है वो भी है नंबर 8 और मूलांक 8 की हम बात कर रहे हैं और हमें गाइड किया जा रहा है। The rebel का कार्ड है, लकी नंबर है आपका 4 और आज के दिन आप बहुत विद्रोही वाली बा-, भावना में रहेंगे, वैसी आपकी एनर्जी है। कोई आपसे ऐसी कोई बात करेगा जो कि आपके, अ, विचारों के विपरीत होगी, आपके सिद्धांतों के विपरीत होगी, तो आज आप उसका तुरंत जो है अपोज करेंगे। कहीं ना कहीं आप आज जो है अपनी जो रूढ़िवादी चीज़ें हैं आपकी, या ऐसे कोई ओल्ड पैटर्न्स हैं जो आपको लगता है कि आपकी ग्रोथ के लिए सही नहीं है, तो आज आप उस पर चुप्पी तोड़ेंगे। आज आप कहीं ना कहीं अपने मन की बात को आप कहेंगे, लोगों के सामने अपने आप को आप स्पष्ट रूप से रखेंगे। तो कुल मिला के आज का जो दिन है वो क्लियर कम्युनिकेशन का है। बशर्ते ये याद रखिए जो कम्युनिकेशन है उसके पीछे की जो भावना है वो लव और कंपैशन की होनी चाहिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज यानी कि 8 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है, We are the world. Lucky number है आपका नंबर एक और आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो पर्सनालिटी है आज वो बहुत अच्छी रहने वाली है। आज आप जो भी कोई कार्य करेंगे वो ना केवल आपको बल्कि आपके आसपास के लोगों पर भी एक बहुत बड़ा इफेक्ट डालेगा। अब आप एक अच्छा काम करते हैं तो आप समझ जाइए कि आज कहीं ना कहीं एज अ लीडर आपको समझा जाएगा या फिर आपकी तारीफ की जाएगी आपके कार्य की। लोग आपके कार्य की सराहना करेंगे, आपसे सलाह मांगने भी आ सकते हैं या आपको कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी भी आज के दिन दी जा सकती है। तो कुल मिला के आज का जो दिन है वो बहुत ही अच्छा है। आज का जो दिन है वो एक मास इम्पैक्ट का है कि जो भी आप कार्य करेंगे वो एक बड़े स्तर पर उसका आज प्रभाव पड़ने वाला है। तो ऐसा ही कार्य करें जो वास्तविकता में आप ब्रह्मांड में एक पॉजिटिव वे में लाना चाहते हैं। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं या फिर आपकी कोई प्रश्न है तो आप यहाँ दिए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।